ये दुनिया की वही चीज़ है जिसका मुस्तकबिल हर आने वाले मिनट के बाद जो वो चेंज हो रहा है, वरना कई चीज़ों का मुस्तकबिल हमें वैसे ही पता चल जाता है कि इसमें क्या होना है। लेकिन ये वही चीज़ है अभी इस वक्त दुनिया में कि जिसका मुस्तकबिल के बारे में किसी को कुछ नहीं पता, दो मिनट बाद क्या होगा, तीन मिनट बाद क्या होगा। लेकिन ताज़ा सूरत हाल ये है कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड जो है, यानी कि जो खेलों का दुश्मन है अमन के साथ साथ, वो एक बार फिर जो है वो मार्केट में आ गया। इस दफ़ा मार्केट में आया कि जो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने फ्यूजन मॉडल या पार्टनरशिप मॉडल दिया था, जो तीन साल के लिए उन्होंने कहा था कि इसको इम्प्लीमेंट किया जाए, उससे भी भाग गया।
जब आगे ये स्टेटमेंट्स देखें तो आपको साफ पता लग जाएगा कि भाई साहब कितने डिग्री का चेंज आया। आना ही था, PCB राइट पे है।
हमारा जो पड़ोसी मुल्क है इंडिया, वो भाग गया है रिटर्न एग्रीमेंट से। ये आपको मैं लेटेस्ट अपडेट दे रहा हूं चैंपियंस ट्रॉफी को लेके।
और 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 जय शाह साहब बैक डिप्लोमेसी तो कर ही रहे हैं, आज उन्होंने एक नया शोशा छुड़वाया, छुड़वाया मतलब कहलवाया दूसरों से कि
नमस्कार दोस्तों दोस्तों BCCI से PCB को पंगा लेना काफ़ी ज़्यादा भारी पड़ सकता है, क्योंकि अब चैंपियंस ट्रॉफी रद्द कराने तक की बात की जा रही है, क्योंकि पाकिस्तान जिस तरह से भारत से तीन साल का रिटर्न एग्रीमेंट मांग रहा है, उस पर भारत बिल्कुल भी तैयार नहीं है। यही कारण कि भारत का साफ साफ कहना है कि PCB ज़्यादा हरकत करेगा तो चैंपियंस ट्रॉफी को पूरी तरीक़ा से रद्द भी किया जा सकता है, जिससे PCB को अरबों रुपए का नुकसान होगा और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड इसको झेल नहीं पाएगा, क्योंकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड पहले से ही कंगाल है।
अब उस पर भागने की वजह क्या बताई जा रही है? उसमें भागने की वजह सिंपल ये बताई जा रही है कि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मुतालबा किया, जो ICC की बोर्ड मीटिंग थी उसमें कहा ठीक है आप नहीं आते हमारे घर ना आए, मोस्ट welcome आप मत आए, हम भी आपके घर नहीं आएंगे। ये तीन साल का मुआहदा लिख के हमें दे दें, रिकल तहरीरी जवाब हो जाए ताकि वो एक प्रूफ आ जाए, आप एक रिकॉर्ड बन जाए। उस वक्त जो है PCB ने जब ये कहा तो इंडियन PCB उस वक्त ये भी हुआ कि पा, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने कहा कि अगर चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान हो जाता है तो फिर हम यहाँ पे खेलेंगे, मतलब लाहौर में। उस पे जो है इंडिया ने मना कर दिया, इंडिया ने कहा नहीं हम ऐसा नहीं कर सकते, हमने पाकिस्तान आना ही नहीं है। PCB ने इस पे भी स्टेप बैक किया, जो उन्होंने अपना एक स्टांस रखा हुआ था हाइब्रिड मॉडल, जिस पे उन पे काफ़ी तनकीद भी हो रही है, लेकिन एंड ऑप्शन यही थी कि आपने कुछ ना कुछ तो लचक दिखानी है, कुछ रास्ता निकालने के लिए। PCB ने उस पर भी कहा ओके ठीक है आप फाइनल में भी ना आए। जब ये हाइब्रिड फार्मूला या जो फ्यूजन फार्मूला है या जो ये पार्टनरशिप फार्मूला है, जब ये लागू हो जाएगा तो जो आपके घर में इवेंट होंगे और उसमें अगर हम फाइनल में पहुंचेंगे, यानी पाकिस्तान की टीम फाइनल में पहुंचेगी, तो पाकिस्तान की टीम भी जो है अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में फाइनल नहीं खेलेगी, मुंबई के वानखेड़े स्टेडियम में फाइनल नहीं खेलेगी, मतलब इंडिया के किसी स्टेडियम में फाइनल नहीं खेलेगी।
जब पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने ये वाली शर्त लगाई तो ये वाली शर्त देख के Indian media, Indian cricket board, Indian fans, Indian शायकीन तमाम जो है वो बुखलाहट के शिकार हो गए कि भाई ये क्या कर रहे हैं, ये तो हमारा टूर्नामेंट ख़राब कर रहे हैं, इनकी कैसे जरूरत ये हमारा टूर्नामेंट ख़राब कर सकें। ये क्यों हुआ? ये हमने गंदी आदतें बेसिकली डाली हुई थी इन लोगों को, जो हमारे पिछले द्वार में चेयरमैन साहब गुजरे हुए हैं, उन लोगों ने गंदी आदतें डाली हुई थी कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड हल्का सा कहता था हाँ जी आपने आना, तो ये चुप करके चले आते थे विदाउट किसी प्रूफ के।
आकिब, इस इन इन गंदी आदतों को दुरुस्त कैसे किया जाए? अब तो यूं लगता है कि जैसे इसकी रेमेडी कोई नहीं है पाकिस्तान के पास।
आ, देखें, इससे बेहतरीन रेमेडी हो नहीं सकती थी जो चेयरमैन PCB मोहसिन नकवी ने अभी तक जो है लगाई गई है। ऐसी जो है रेमेडी, यही रेमेडी थी। आप ये नहीं कह सकते कि पाकिस्तान क्रिकेट का जो है बायकॉट कर देगा, ये पाकिस्तान अफोर्ड नहीं कर सकता, इस चीज़ को हमें मानना चाहिए।
सही।
मैं अगर आपको थोड़ा सा पास्ट में लेके जाऊं कि इंडिया का आईसीसी में इन्फ्लुएंस कितना है, तो 2014 में पहले चेयरमैन आए थे आईसीसी के, उससे पहले प्रेसिडेंट थे, आपको याद होगा Zaheer Abbas last time president थे।
हम्म। बिल्कुल।
2014 में पहले चेयरमैन आए थे, उनका नाम था श्रीनिवासन। श्रीनिवासन के बाद उसके बाद है शशांक मनोहर, उसके बाद एक जो है वो ग्रेग बार्कले जिनकी अभी मुद्दत खत्म हुई है। अब कौन है? जय शाह।
हम्म।
चार चेयरमैन में से तीन आपके इंडियंस हैं, तो कैसे बंदा ये कह सकता है कि इंडिया को फेवर नहीं दी जा सकती?
एग्जैक्टली।
आप अगर रिकॉर्ड्स की बात करते हैं, 2011 का वर्ल्ड कप आपके घर में हुआ, उसके बाद आपका 2016 का टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप आपके घर में हुआ, उसके बाद 2023 का बड़ा वर्ल्ड कप आपके घर में हुआ। तो पिछले 10-11 सालों में आपके पास बड़े इवेंट आए हैं और वो किस वजह से आए हैं? ये इसी वजह से आए हैं। तो आईसी कोई अगर ये कहता है ना कि आईसीसी न्यूट्रल है, तो ये बिल्कुल गलत बात है। आईसीसी ने ग्लोबली क्रिकेट को जितना नुकसान पहुंचाया, मुझे लगता है कि यहाँ पर जो फिक्सिंग के मामलात आते हैं या कोड ऑफ कंडक्ट के मामलात आते हैं, उससे भी क्रिकेट इतना नुकसान नहीं हुआ जितना आईसीसी ने नुकसान पहुंचाया, स्पेशली बाईस डिसीजन के बाईस।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने जो अपना स्टांस लिया हुआ है, क्योंकि मैं आपको अपने सोर्सेज से बताऊं, कल मैं कज़ाफ़ी स्टेडियम बैठा हुआ था एक डायरेक्टर के साथ, मुझे उनकी बात सुन के बड़ी तशवीश भी हुई कि मैंने कहा, मैं कहा पॉइंट की हो रहा है, चैंपियंस ट्रॉफी हो रही है कि नहीं?
हम्म। सही।
उन्होंने मुझे बड़े मायने अल्फाज में कहा, यार दुआ कर चैंपियंस ट्रॉफी यहाँ पे हो।
हम्म।
अब एक पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड का आला अहदेदार कह रहा है कि दुआ कर, इसका मतलब बैक एंड पे कुछ ना कुछ मामला जो है ना वो ख़राब लग रहे हैं। तो पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड अपना होस्टिंग छोड़ने को तैयार नहीं है, इंडिया जो है अपने किसी भी शर्त को मानने को तैयार नहीं है। क्यों? क्योंकि उनको आदतें गंदी पड़ी हुई थी।
आखिर अब अगला सवाल ये बनता है, क्या फोर्सफुली ऐसा हो सकता है कि पाकिस्तान से मुकम्मल इवेंट आईसीसी कहीं और शिफ्ट कर दे फोर्सफुली?
देखें, आज इंडियन मीडिया ने एक और शोशा यही छोड़ा जो आपने भी बात की है कि आईसीसी जो है वो अपना पूरा टूर्नामेंट जो है वो बाहर लेके जाने की तैयारी कर रहा है कि पूरा टूर्नामेंट अगर पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड मामला हल की तरफ नहीं आता, हालांकि पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तो आपको सोल्यूशन दे दिया।
हम्म
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने पूरी कौम के सामने स्टांस लिया कि हम हाइब्रिड पे नहीं जाएंगे और पूरी कौम के सामने हाइब्रिड पे गए, सिर्फ क्रिकेट की बेहतरी के लिए, सिर्फ क्रिकेट के लिए एक उन्होंने स्टेप बैक किया।
एग्जैक्टली, इससे बेहतर सोल्यूशन हो ही नहीं सकता।
अब अगर इंडियन क्रिकेट बोर्ड ये भी नहीं मानता कि आप जितना जो वो खुद नहीं करना चाहता वो पाकिस्तान से करवाना चाहता है, इससे ज़्यादा ढिटाई क्या हो सकती है?
Exactly.
अगर आप इतने ही हैं पावर वाले तो आप ठीक है, आप धड़ल्ले से कहें, देखें हम तो धड़ल्ले से कहते हैं आप हमारे बगैर हम आपके बगैर खेल लेंगे। आप में अगर इतनी पावर है आप भी धड़ल्ले से कह दें कि यार हम पाकिस्तान के बगैर खेल के दिखाएंगे, खेल ही नहीं सकते।
हम्म
अब बीच में दुबई आया है, यूएई आया है, मैं आपको सोर्स बताता हूँ कि यूएई ने आके बीच में ये सारा मामला हल करवाया। क्यों? क्योंकि यूएई के, जिसका मैंने आपको पहले बताया था, आईसीसी के तीन मेन स्पॉन्सर तीनों इंडियंस हैं, जिसमें आपके एक फ्लाई एमिरेट्स है, जिसमें डीपी वर्ल्ड है और एक दूसरे तीसरा भी है, वो ज़्यादातर आपके इंडियंस हैं, दुबई के हैं।
हम्म हम्म
तो भाई वो तो पैसा चाहेंगे, उनको तो चाहिए पाकिस्तान इंडिया का मैच, तो वो पाकिस्तान इंडिया के बगैर जो है वो करवा ही नहीं सकते।
हम्म
अब पाँच दिसंबर को बाकायदा एक तकरीब होनी है जिसमें जय शाह साहब के जो हलफ भी उठाएंगे, वो ऑफिशियल जो है वो चेयरमैन बन जाएंगे।
हम्म
अभी तो यकम दिसंबर से बन गए हुए हैं, आल्दो के दो दिसंबर को जो
अच्छा आकिब, एक और सवाल, एक और सवाल, क्या पाकिस्तान के पास कानूनी ऑप्शन कोई मौजूद है? कानूनी जंग की जा सकती है इस मामले के ऊपर?
बड़ा आपने मासूमाना सवाल किया है, मैं इसी सवाल पे आप पे सवाल फेंकता हूँ, हमने कानून कहाँ लेके जाना? कानून सारा इंडिया का है, आईसीसी के पास आप इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाएंगे, वहां पर पैसा चल जाएगा।
सही, एग्जैक्टली।
पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह फैसला क्यों किया? पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने यह फैसला वोटिंग से बचने से किया कि वोटिंग में अगर ये मामला जाएगा तो फिर तो सीधी सी बात है हमारी हार है, वोटिंग में हम नहीं जीत सकते, क्योंकि वहां पर आपके बारह मेंबर्स होंगे, तीन एसोसिएट मेंबर होंगे, एक आईसीसी का होगा, तो वो तो सारे चलते, इवन आपका साउथ अफ्रीका क्रिकेट बोर्ड, आपका वेस्ट इंडीज बोर्ड, आपका श्रीलंकन बोर्ड, तमाम बोर्ड आपके आईसीसी रेवेन्यू पे चलते हैं।
हम्म
तो आईसीसी का रेवेन्यू आपका 80 परसेंट इंडिया लेके आता है।
हम्म
तो अगर आप इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी जाएंगे वहां पर मामला डिले हो जाएगा, जब डिले में जाएगा तो ऑब्वियसली ये इस चीज़ से कोई इख्तलाफ राय नहीं किया सकता या कोई दो राय नहीं है कि इंडियन क्रिकेट बोर्ड इस वक्त सबसे बड़ा है पैसे फाइनेंशियली भी, और उनका जो मॉडल है फाइनेंशियल मॉडल उसके मुताबिक ही जो छोटे बोर्ड्स हैं लाइक नमीबिया हो गया, नेपाल हो गया, जो एसोसिएट टीम है वो इंडियन मॉडल पे ही चलती हैं।
ब्रॉडकास्टर इंटरेस्टेड नहीं है और वो कहते हैं जी चैंपियंस ट्रॉफी कैंसिल कर दें। क्यों? कि पाकिस्तान के जो मोहसिन नकवी साहब हैं वो बोल रहे हैं इन राइटिंग दे दें आप, जैसे हाइब्रिड मॉडल, मतलब हाइब्रिड मॉडल तो बोला जाता है, नया नाम कुछ और दिया जाना चाहिए कि हम अपनी चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल दुबई के लिए तैयार है, लेकिन जो 2026 में जो इवेंट होगा टी ट्वेंटी का, अगर पाकिस्तान उसमें पहुंचा, अगर पहुंचा तो वो फाइनल भी श्रीलंका में होगा और उसके लिए आप इन राइटिंग दे दें। इन राइटिंग क्यों? कि आपको याद होगा कि 2023 का जो वर्ल्ड कप हुआ था, पाकिस्तान जब वहां पे आया था ना, पाकिस्तान ही आता है, इंडिया तो नहीं आता, तो ये बोला गया था जी हम चैंपियंस ट्रॉफी में आएंगे, वर्बली। क्या वर्बली बोला गया था? उस टाइम पे भी जय शाह ही थे ना, तो अब जय शाह साहब पहले जब सेक्रेटरी थे, चार दिन पहले जो BCCI के सेक्रेटरी थे और वो मना कर रहे थे इंडिया पाकिस्तान नहीं आएगा। बिल्कुल सही बात है, कोई और भी होता वो भी यही बोलता, लेकिन वही आदमी अब आईसीसी का हेड बन गए।
तो दोस्तों, जिस तरह से BCCI लगातार पाकिस्तान को एक के बाद एक ठेंगा दिखा रहा है, उससे पाकिस्तानी मीडिया इस वक्त काफ़ी ज़्यादा परेशान है। पाकिस्तानियों का कहना है कि PCB को पूरी तरीक़ा से BCCI ने एक कोने में रख दिया है। PCB की एक भी बात मानने को तैयार नहीं है BCCI, क्योंकि BCCI का साफ साफ कहना है कि पाकिस्तान कितनी भी कोशिश कर ले लेकिन चैंपियंस ट्रॉफी का फाइनल पाकिस्तान में नहीं होगा। साथ ही पाकिस्तान को अगले तीन साल का रिटर्न एग्रीमेंट भी नहीं दिया जा सकता, क्योंकि भारत एक के बाद एक बड़े बड़े टूर्नामेंट अगले आने वाले सालों में होस्ट करने वाला है। यही कारण है कि भारत ऐसा रिस्क नहीं लेना चाहता। जिस तरह से भारत लगातार पाकिस्तान को ठेंगा दिखा रहा है, उससे पाकिस्तान इस वक्त काफ़ी ज़्यादा बौखला चुके हैं, क्योंकि PCB जिस तरह से हाइब्रिड मॉडल पर माना है तब से पाकिस्तानियों को काफ़ी ज़्यादा जलालत का सामना करना पड़ रहा है और वो अपनी नाक को ऊंचा करने के लिए भारत को आंख दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। आपकी क्या राय कमेंट में ज़रूर शेयर करें। यदि आप चाहें अपने चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। जय हिंद, वंदे मातरम।